हलो फ्रिंट तो कैसे आप सब दोस्तों उम्मित करते हूं आप सब अच्छे होंगे स्वस्था होंगे हमारे वुड़ों के माध्यम से देख लीजे यह सन फ्लावर जिसें सूरज मुखी के नाम से जनते हैं तो इसी काज मैं आप लोगों को प्राकृतिक उपचार करना सिखा वात पित कफ इन तिनों दोस्तों के कारण हमारे सेरीर में भीमारी होती हैं यह सारे जानकारी मैं आप लोगों को अपने पिछले वुड़ों में बता चुका हूं और जो मैं आप लोगों को प्चार सिखाता हूं या सोयम नहीं करना चाहते तो दूसरे को भी आप बता शक अगर शही विधी में खन करके लाया जाए इसका परो किया जातो तो आए जानते हैं यह सूरज मुखी हैं इसका परो कौन सा बीमारी में किस प्रकार से किया जाता है थोड़ा विस्तार से जानते हैं और थोड़ा सा बात बताना चाहूंगा प्राची समय में जब सबसे पहले इसके फायदे इस प्रकार से अब ले सकते इसमें दात के दर्दा दूर करने के लिए अगर दात में दर्दा के परशानी है तो इसके जड़कों पिछ करके दातों पर मलने से दात के दर्दा ठीक हो जाते हैं कान में दर्दा होते हैं तो इसके तेल को एक से दो बुन कान में डालने से कान के दर्दा दूर हो जाते हैं इसके बाद में पिछले वाले वीडियो में आप सभी को बता चुक हो गहिंगा रोग जिससे गलकंड के नाम से हम आयरुवित के भासा में जानते हैं इससे अगर को पीच करके गले पर लेप करने से गलकंड या घींगा रोग है इसमें कापी अराम मिलता है ठीक हो जाता है इसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा ये पेट की क्रीमी को ठीक करने का काम करते हैं एक से तीन ग्राम की मतर में सुरज मुखी के बीज खिल पन की वज़ा से गलत कहा जाए ऐसम चीजों को खा लेते हैं जो की पचने का नाम ही नहीं लेती तो हमारे पेट में जा करके इस्टों बन जाते हैं या कहा जाए बहुत से कारण हो सकते हैं पथरी बनने के तो दो कराम इसके जड़कों गाय की दुद में पिछ करके पिला यूश्फुल होती है फायदे मन शावित होती है इसके पत्ते को पीच करके योणी पलागाने से योणी की घाव जल्दी ठीक हो जाते कम शक्ति बढ़ाने के लिए तीन गराम सूरज मुखी के बीजो को दो समेली लिटर दूद में उबाल करके मिश्टी मिला करके पीने से कम शक्ति बढ़ती है इसके साथ ही दोस्तों ये इसका एक और फैदा चले में बता देता हूं अंतिम फैदा की रूप में समझ लीजिए तो सूरज मुखी के अंतिम फैदे से प्रकार से हैं ये अस्तमा को ठीक करते हैं इसके पंचांग के चूरना में त्रिकुट मिला करक रखते हैं चावन के पाली के शाथ मिया घी खिला देने से शाशंबंधिरों यानि के अस्तमा जो है ठीक हो जाते हैं तो यह थे कुछ चिसके छोटे मूटे फैदे जो कि आप लोगों साथ में सेयर किया यह जानकारी कैसा लागे हमें जरूर बताना और अगर कोई भी आप